भारत और चीन के बीच पूर्वी लद्दाख में बावन महीनों से चला आ रहा सीमा तनाव अब आखिरकार समाप्त हो गया है। 2020 में वास्तविक नियंत्रण रेखा एलएसी पर हुए टकराव के बाद से दोनों देशों के बीच सैन्य और कूटनीतिक स्तर पर लगातार वार्ताओं का दौर चला। कई मोर्चों पर सहमति बनने के बावजूद कुछ क्षेत्रों में असहमति बनी रही, खासकर डेपसांग और डेमचोक के संवेदनशील इलाकों में। अब हाल ही में हुई बातचीत के बाद इन क्षेत्रों में भी गश्त और सैन्य तनाव को कम करने पर दोनों देशों ने सहमति बना ली है। विदेश सचिव विक्रम मिस्री ने इस समझौते की घोषणा करते हुए बताया कि 2020 के बाद से भारत और चीन के बीच कई दौर की बातचीत हुई, जिसके परिणाम स्वरूप एलएसी पर कई जगहों पर तनाव को सफलतापूर्वक कम किया गया। हालाँकि कुछ स्थानों पर दोनों देशों के बीच असहमति बरकरार थी, लेकिन हाल के हफ्तों में हुई चर्चाओं के बाद अब सैन्य गश्त की प्रक्रिया पर सहमति बन गई है। इससे भारत चीन सीमा पर आमने सामने की स्थिति सुलझ गई है, जो कि एक बड़ा कूटनीतिक कदम है। इस समझौते को लेकर विदेश मंत्री एस जयशंकर ने भी सकारात्मक प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा कि अब भारतीय सैनिक उन स्थानों पर भी गश्त कर सकेंगे जहां वे 2020 से पहले किया करते थे। यह सीमा पर शांति और स्थिरता की दिशा में एक महत्वपूर्ण प्रगति है। जयशंकर ने इसे भारत के लिए एक सकारात्मक विकास के रूप में देखा, जो दोनों देशों के बीच संबंधों को सामान्य करने में मदद करेगा। यह समझौता ऐसे समय में हुआ है जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग इस हफ़्ते रूस के कजान में एक साथ होंगे। दोनों नेताओं की संभावित मुलाकात की अटकलें भी लगाई जा रही हैं। हालाँकि विदेश सचिव ने इस मुलाकात की पुष्टि नहीं की है, लेकिन इस संभावना को खारिज भी नहीं किया गया है। इस बातचीत से यह साफ़ है कि दोनों देशों के बीच कूटनीतिक संबंधों में सुधार की दिशा में एक नया कदम उठाया गया है, जिससे भविष्य में और भी सकारात्मक बदलाव हो सकते हैं। इस पूरी खबर पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। फ़िलहाल के लिए बस इतना ही। एक बार फिर से लौटेंगे एक नई अपडेट के साथ।